Hello and welcome to my channel Be Smarty. अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि आप में से कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो स्टैंडर्ड सेंटेंस लिखना चाहते हैं, तो ऑफ कोर्स आप सभी इस वीडियो तक आए हुए हैं। That means कि आप सभी जो हैं वो स्टैंडर्ड सेंटेंस लिखना चाहते हैं, तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में instead और Instead Of के यूजेस सिखाऊंगा कि कहाँ पे हमें instead लगाना है और कहाँ पे instead Of लगाना है, जबकि दोनों का मतलब जो होता है वो के बदले ही होता है। ओके, सो फर्स्ट हम लोग चलते हैं instead Of, जिसका मतलब होता है के बदले। तो instead of is a preposition and means in place of और एज एन अल्टरनेटिव। ठीक है, तो instead Of का यूज़ हम कब करते हैं? Instead Of एक प्रेपोजिशन है और इसका मतलब होता है के जगह पर, या फिर हम बोल सकते हैं के बदले, है ना। तो सबसे पहला इसका जो यूज़ है वो है instead Of plus noun, यानी instead Of के बाद हम नाउन लगा सकते हैं, क्योंकि ये प्रेपोजिशन है तो इसके बाद नाउन आएगा, इसके बाद प्रोनाउन आएगा और इसके बाद वर्ब भी आएगा। ठीक है, तो पहला यूज़ है instead Of plus noun का। तो देख लेते हैं, I would like to have coffee instead of tea. मैं चाय के बदले, यानी instead Of tea का मतलब क्या हो गया, चाय के बदले कॉफ़ी लेना पसंद करूंगा। I like comedy movies instead of horror movies, यानी मैं हॉरर मूवीज़ के बदले, या फिर मैं बोलूँ तो हॉरर मूवीज़ की जगह पर कॉमेडी मूवीज़ पसंद करता हूँ। नेक्स्ट यूज़ है हमारा instead Of plus name. इसका मतलब कि यहाँ पे हम लोग instead Of के बाद कोई नेम को पुट करेंगे, है ना। जैसे कि I will go there instead of Rohan, यानी रोहन के बदले मैं वहाँ जाऊँगा। ठीक है, या फिर हम घुमा के बोल सकते हैं रोहन के बदले मैं वहाँ जाऊँगा, तो मैं क्या बोलूँगा, I will go there instead of Rohan. She can come and host the meeting at a instead of mister Sharma, यानी मिस्टर शर्मा के बदले वह मीटिंग में आ सकती है और मीटिंग को होस्ट भी कर सकती है। ठीक है, तो she can come and host the meeting instead of mister Sharma. Next rule, instead of plus pronoun. और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें स्टूडेंट्स कि instead Of के बाद आपको क्या करना है, ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ करना है, यानी instead Of आई नहीं लिखेंगे, आई का मी लिखेंगे। Instead Of we नहीं लिखेंगे, instead Of अस लिखेंगे। ठीक है, जैसे कि for example, would you please attend the meeting instead of me, क्या आप मेरे बदले मीटिंग को प्लीज़ अटेंड करेंगे। तो जब हम प्यार से क्वेश्चन पूछते हैं ना, तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, वुड का। Next, Instead of plus V four. तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि instead के बाद हमारा ऑफ लगा हुआ है। हमें पता है कि instead of एक प्रीपोजिशन है। तो my dear students कि जब भी आप एक प्रीपोजिशन देखो और प्रीपोजिशन के बाद आपको कोई भी वर्ब लगाना हो तो आप वहाँ पे we four ही लगाना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है नोट में कि don't forget that instead of is a preposition and a verb coming directly after a preposition must be in its I N G form. यानी कोई भी प्रीपोजिशन के बाद अगर हम वर्ब पुट करेंगे, मैं यहाँ पे सिर्फ Instead Of की बात नहीं कर रहा, आप कोई भी प्रीपोजिशन के बाद अगर वर्ब को पुट करते हैं तो आपको उसके बाद we four ही लगाना है। और Instead Of भी एक प्रीपोजिशन है, इसीलिए इसके बाद आपको क्या करना है, we four he use करना है। For example, instead of driving I walk everywhere as I want myself to keep fit. यानी ड्राइविंग के बदले, ड्राइविंग के जगह पर मैं हर जगह पैदल ही जाता हूँ क्योंकि मैं अपने आप को फिट रखना चाहता हूँ। I would like to remain at home instead of going there, यानी वहाँ जाने के बदले मैं घर पर रहना पसंद करूँगा। नेक्स्ट हमारा जो यूज़ है वो है instead का, और ये instead जो है ना वो आपके सेंटेंस में चार चाँद लगा देगा, है ना। और ये सेंटेंस जो है वो आप लेटर में यूज़ कर सकते हो, अपने आंसर्स में यूज़ कर सकते हो और अपने सेंटेंसेस को बहुत ही स्टैंडर्ड बना सकते हो। और ख़ासकर इसका यूज़ हम लोग स्पोकन इंग्लिश में भी करते हैं। तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, instead is an adverb and means as an alternative. Similar जो हमने पहले देखा था instead Of, वहीं पे हम लोग instead भी यूज़ करते हैं, लेकिन इसके यूज़ करने के जो तरीके हैं, मेथड है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है। We can use instead at the beginning or at the end of a clause, although in spoken English it is more common at the end. यानी जनरली हम लोग instead शुरू में भी लगा सकते हैं, लास्ट में भी लगा सकते हैं, लेकिन जो लास्ट में instead लगाया जाता है ना वो सबसे ज़्यादा करेक्ट माना जाता है। स्पोकन इंग्लिश में ये ज़्यादा फॉलो किया जाता है, ये बहुत ही कॉमन है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आप एक काम के बदले आपको अगर कोई और काम मिल गया, ठीक है, तो वहाँ पे आप instead लगाओगे। जैसे कि I don't like coffee, मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है, so I want tea instead, इसीलिए उसके जगह पर मुझे क्या चाहिए, टी चाहिए। तो मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है उसके जगह पर, तो इस जगह पे हमने क्या किया, इस सेंटेंस को हम ऐसे भी बना सकते थे कि I don't like coffee so I want tea instead of coffee. तो सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगता, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे instead वर्ड का ही यूज़ करके छोड़ दिया, आगे मैंने कुछ नहीं लिखा।
Next example, holidays in Italy are too expensive so we are going to Greece instead. यानी हॉलीडे जो है इटली में बिताना वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। एक्सपेंसिव का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? महंगा। तो इटली में हॉलीडेज़ बिताना क्या है? बहुत महंगा है, इसीलिए, इसीलिए हम लोग उसके जगह पर कहाँ जा रहे हैं? ग्रीस जा रहे हैं। तो उसके जगह पर जो जा रहे हैं, इस जगह के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे इंस्टीड वर्ड का यूज़ किया। तो इंस्टीड का यूज़ हम लास्ट में करते हैं जब हमें कोई एक काम का अल्टरनेटिव मिल जाए। अल्टरनेटिव मतलब उसके जगह पर कोई और मिल जाए। जैसे कि फर्स्ट वाले सेंटेंस को आप ध्यान से समझो कि I don't like coffee, मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है, so I want tea instead, इसीलिए मुझे उसके जगह पर टी चाहिए। I hope this topic is clear to you. अगर अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, जो होगा मैं आपको क्या करूँगा, समझाने का पूरा प्रयास करूँगा। और इसी तरह की वीडियोस और पाने के लिए don't forget to subscribe to My Channel. And this is a very important topic, very very important topic for making some standard sentences. So don't forget to share with your friends whom you want to, uh, see growing. Okay, and thank you once again for watching this video. So be safe, keep yourself happy and keep smiling. Thank You.